तो गाइज आज इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों के लिए बहुत ही ज़रूरी और बहुत ही इंपॉर्टेंट की जॉब वैकेंसी की अपडेट लेकर के आया हूं। तो मैं आपको बताने वाला हूं कि इसमें जो है पूरा प्रोसेस कैसे आपको अप्लाई करना होगा, देन कैसे आपको फॉर्म फिलअप करना है। तो वीडियो को अंत तक जरूर से देखना। बट सबसे पहले एक काम कर देना आपको, जो कि आपको अपने वीडियो के इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाना है और वहाँ पे आपको अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन को डाल देना है, जिससे कि हमें पता चलता रहता है कि आपकी क्या क्वालिफिकेशन है। और आप हमें ये भी बता देना कि आपने ईयर ऑफ पासिंग कब पास कर रखा है, आपने टेंथ कब किया है, ट्वेल्थ कब किया है, ग्रेजुएशन, डिग्री, डिप्लोमा, आईटीआई वगैरह जो भी कोर्स कर रखा है उसे हमें मेंशन कर दीजिएगा, ताकि हम नेक्स्ट वैकेंसी का अपडेट आपको उसी से रिलेवेंट आपको लेकर के आएँ जो कि आपकी क्वालिफिकेशंस होंगी, ठीक है ना। तो ज़रूर से कमेंट करके बता देना। आज मैं आपको बताने वाला हूँ टाटा स्टील की लेटेस्ट जॉब अपडेट के बारे में। यहाँ पे आपको पाँच सौ छप्पन पदों पर ये वैकेंसी जो है वो आपको देखने को मिलेंगी। ये वैकेंसी मैं आपको बता दूं परमानेंट रोल पे ये देखने को आपको मिल जाएंगी। यहाँ पे सैलरी काफ़ी बढ़िया देखने को मिलेगी। साथ ही साथ यहाँ पे आपको ये बेनिफिट मिलता है कि यहाँ पे जो है आपको इंटरव्यू के माध्यम से सिलेक्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे कोई भी तरह का कोई आपका एग्जाम नहीं होगा, कोई भी आपके यहाँ पे फीस नहीं जाने वाली है। तो ये सबसे बढ़िया अपडेट है दोस्तों। यहाँ पे देखिए कोई भी शुल्क आपको नहीं देना होगा और ये जो मौका है इस मौके को बिल्कुल भी ना गंवाएं, जरूर से आवेदन करें। अब इसमें आवेदन करने का प्रोसेस क्या है, इसमें कैसे आवेदन करना होगा, ये सभी जानकारी मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। तो वीडियो को अंत तक जरूर से देखना। अगर आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया, टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन करके रखिए। व्हाट्सअप चैनल ग्रुप को भी हमारे ज्वाइन करके रखिए, ताकि आने वाली नेक्स्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिले और सबसे पहले आप जल्दी से आवेदन कर पाओ। देखिए यहाँ पे जो लोकेशन देखने को मिलेगी, यहाँ पे जमशेदपुर के अंदर लोकेशन देखने को मिलेगी। इसमें जो है फ्रेशर कैंडिडेट एलिजिबल हैं, फ्रेशर कैंडिडेट हैं। अगर आपके पास किसी भी टाइप का कोई एक्सपीरियंस नहीं है तो आप जरूर से यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। इससे अच्छा दोस्तों मौका नहीं मिलेगा। और कैसे आपको फॉर्म भरना है, कैसे आपको आवेदन करना होगा, ये सभी जानकारी मैं जो है आपको ए टू जेड बताने वाला हूँ, इसकी जो बेसिक डिटेल्स है उसके माध्यम से। तो गाइज यहाँ पे जो है मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन बताने वाला हूँ, देन कैसे आपको फॉर्म को भरना होगा, ये सभी जानकारी जो है मैं आपको स्टेप बाय स्टेप करके बताऊंगा भी और आपको दिखाऊंगा भी, ठीक है। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख ही पा रहे होंगे, Tata steel Recruitment 2024, Tata Steel में यहाँ पे जो है फ्रेशर कैंडिडेट्स के लिए जॉब वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। यहाँ पे आपको साफ-साफ देखने को भी मिल रहा होगा, ये परमानेंट नौकरी के बेसिस पे जो आपको जो अपडेट निकली है ये आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, जिसमें आईटीआई, डिप्लोमा और बीटेक कैंडिडेट एलिजिबल हैं, ठीक है। अब इसके लिए सारी इन्फॉर्मेशन जो देखने को मिलेगी आपको यहाँ पे देखिए शॉर्ट इन्फॉर्मेशन के माध्यम से जो है पूरी इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिल जाएगी। जो भी कैंडिडेट इसमें इंटरेस्टेड हैं, ठीक है, उनके लिए यहाँ पे सारी डिटेल्स को मेंशन किया गया है, कैसे आपको फॉर्म को भरना है और किस तरह से आप जो आवेदन कर पाएंगे। तो सारी इन्फॉर्मेशन को यहाँ पे मेंशन किया गया है, जैसे कि आप यहाँ पे देख ही पा रहे होंगे।
बात करेंगे यहाँ पे टाटा स्टील के लेटेस्ट जॉब वैकेंसी के अपडेट के बारे में। इसकी जो नोटिफिकेशन है, बेसिक डिटेल्स है, ये सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख ही पा रहे होंगे, टाटा स्टील की तरफ से जो वैकेंसी निकली है, इसमें यहाँ पे जो है शैक्षिक योग्यता क्या है, इसमें पे स्केल क्या मिलेगा, टोटल पोस्ट क्या है, ठीक है, सारी डिटेल्स को यहाँ पे मेंशन किया गया है। तो सबसे पहले यहाँ पे बात कर लेते हैं टाटा स्टील की तरफ से जो फॉर्म भरना होगा, कैसे फॉर्म भरना है, यानी कि इसके अप्लाई प्रोसेस के बारे में, अप्लाई मोड के बारे में। तो जो भी कैंडिडेट यहाँ पे इंटरेस्टेड हैं, चाहे वो मेल कैंडिडेट हो या फीमेल कैंडिडेट हो, ठीक है, वो सिर्फ यहाँ पे ऑनलाइन के माध्यम से फॉर्म भर पाएंगे और यहाँ पे जो है ईमेल के माध्यम से भी फॉर्म आप जो है फॉर्म भर पाएंगे और वहाँ पे ईमेल के माध्यम से भी आप अपने डॉक्यूमेंट्स को अटैच करके सबमिट भी कर सकते हो। ये दोनों के दोनों प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ, स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे आप देखते रहिए। यहाँ पे अगर बात करें, यहाँ पे देखिए टाटा स्टील की तरफ से जो पोस्ट निकल कर आ रही है, तो आप देखेंगे यहाँ पे एएम प्लानिंग की पोस्ट है, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं एसोसिएट मैनेजर प्लानिंग की पोस्ट आपको देखने को यहाँ पे मिल रही है, जिसमें लोकेशन जो है वो आपको जमशेदपुर के अंदर देखने को मिलेगी। इसमें यहाँ पे कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, तो देखिए यहाँ पे बता रखा है कि यहाँ पे Who Can Apply, तो यहाँ पे ऑल इंडिया के कैंडिडेट, चाहे वो किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो इंडिया में, चाहे वो मेल कैंडिडेट हो या फीमेल कैंडिडेट हो, ठीक है, सभी उम्मीदवार यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। टाटा स्टील की तरफ से जहाँ पे एज लिमिट आपको जो देखने को मिलेगी वो यहाँ पे आप देख सकते हैं, मिनिमम एज जो रहेगी वो यहाँ पे 18 वर्ष है और मैक्सिमम जो एज देखने को मिलेगी यहाँ पे 35 वर्ष देखने को आपको मिल जाएगी। अगर आपने ये जो है लिंक को जाकर के नहीं चेकआउट किया है तो जरूर से चेकआउट कर लीजिए। यहाँ पे लेटेस्ट वैकेंसी की अपडेट है, जल्दी से देखिए और आवेदन करने के लिए आपकी अगर योग्यता है तो जल्दी से भी आवेदन कर दीजिएगा। यहाँ पे अगर बात करें Tata steel Recruitment 2024 एज रिलेशन के बारे में, तो यहाँ पे देखिए एज रिलेशन भी आपको देखने को मिलता है, जो कि ओबीसी कैंडिडेट के लिए 3 ईयर है, एससी एसटी कैंडिडेट के लिए 5 ईयर है और पीडब्ल्यू कैंडिडेट के लिए यहाँ पे और एक्स सर्विसमैन के लिए यहाँ पे 10 ईयर देखने को मिल जाता है। जिसमें आपको यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन की अगर बात करें तो यहाँ पे जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो भी आपको देखने को मिलता है। जैसे कि अगर मान लीजिए आपने डिप्लोमा कर रखा है, बीटेक कर रखा हो या फिर आपने आईटीआई कर रखा हो, ठीक है, तो यार जरूर से यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया दोस्तों, टेलीग्राम को जरूर से ज्वाइन करके रखिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। आपको इस तरह की पल पल की अपडेट हम देते रहते हैं गवर्नमेंट और प्राइवेट जॉब से रिलेटेड। तो देखिए यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ीस की अगर हम बात करें डिटेल्स में, तो देखिए यहाँ पे किसी भी टाइप का कोई आपको यहाँ पे जो है फीस पे नहीं करना होगा। जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए कोई शुल्क नहीं है, एससी एसटी फीमेल कैंडिडेट के लिए भी कोई शुल्क यहाँ पे नहीं देना होगा। इसमें यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस की अगर हम बात करें तो सिलेक्शन प्रोसेस भी आपको देखने को मिलता है, जैसे कि यहाँ पे selection process based on interview, documents verification, medical fitness के आधार पे, ठीक है, ये सिलेक्शन प्रोसेस जो है वो आपको देखने को यहाँ पे मिलेगा। बात करें इसके इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में, तो यहाँ पे देखिए 18 फरवरी से फॉर्म स्टार्ट हुए हैं, ठीक है।
इसमें जो लास्ट डेट आपको 29 फरवरी तक यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे दोस्तों how to apply की, कैसे आपको अप्लाई करना है। चलिए मैं इसका जो अप्लाई का प्रोसेस है वो आपको मैं ए टू जेड बताने वाला हूँ, कैसे आपको फॉर्म को फिलअप करना होगा और कैसे आप फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। तो गाइस ऑनलाइन आवेदन करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, गूगल पर आना है, ठीक है। आप जैसे गूगल में किसी चीज़ को सर्च करते हो तो यहाँ पे जो है आपको सर्च करना होगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे Online Job तक। जैसे कि मैं यहाँ पे देख सकते हो, मैं टाइप कर देता हूँ Online Job तक एंड यहाँ पे मैंने जैसे यहाँ पे सर्च किया ये टाइप करके, आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे सबसे पहली जो टैब देखने को मिल रही है W W W dot online job Tak dot online, ठीक है। आपको सिंपली क्या करना है, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। और इस वीडियो का जो आपको लिंक है ना इस एप्लीकेशन फॉर्म का, ये मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा अप्लाई का प्रोसेस, ठीक है। तो उसे भी जाकर के चेकआउट कर लीजिए, वहाँ पे डायरेक्टली भी आप आवेदन कर सकते हो। एंड जो मैं प्रोसेस बता रहा हूँ, अगर वो लिंक अगर नहीं शो कर रहा हो, यानी कि नहीं वो आ, काम कर रहा हो, तो आप इस तरह से भी यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। अब देखिए सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे Tata Steel Recruitment 2024। आपको सिंपली इस पर यहाँ पे क्लिक कर देना है। देन जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने एक इस तरह का फॉर्म खुल के यहाँ पे जो ओपन हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ठीक है। अब आपको यहाँ पे क्या करना होगा, यहाँ पे आपको सारी जो मैंने डिटेल्स बताई थी वो डिटेल्स यहाँ पे ओपन हो जाएंगी, जैसे कि आप यहाँ पे भी देख सकते हो, ठीक है। तो ये सारी की सारी जो इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बताई थी ये यहाँ पे ओपन हो चुकी हैं, ठीक है। अब आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है। देन यहाँ पे आप देखेंगे काफ़ी सारे आपको लिंक दिखेंगे, इंपॉर्टेंट लिंक, जैसे कि यहाँ पे देखिए नोटिफिकेशन का लिंक देखने को मिल जाएगा और डायरेक्टली आपको फॉर्म भरने का ये लिंक भी देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो ये सारी डिटेल्स को यहाँ पे बता रखा है मैंने। और यहाँ पे देखिए अप्लाई के लिए यहाँ पे आपको क्या करना है, नोटिफिकेशन चेकआउट करने के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं इनकी जो एक आधिकारिक वेबसाइट है, ठीक है, इनकी जो लिंक्डइन पे यहाँ पे देखेंगे ये आप देख सकते हैं ये सीनियर मैनेजर हैं Tata steel technical services limited की, ठीक है। यहाँ पे देखिए रोनी प्रजापति, और इन्होंने इस पोस्ट के लिए यहाँ पे बताया है कि यहाँ पे जो है वर्किंग एक्सपीरियंसेस कैंडिडेट ऑन, यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपके लिए प्रोजेक्ट प्लानिंग के तहत में ये जो वैकेंसी निकाली गई है, इसके लिए यहाँ पे आपको जो पोस्ट देखने को मिल रही है ए एम प्लानिंग की, ठीक है, एसोसिएट मैनेजर की, इसके लिए यहाँ पे क्वालिफिकेशन आपको क्या होनी चाहिए यहाँ पे बता रखा है इन्होंने, ठीक है। अगर आपने बीटेक या फिर डिप्लोमा कर रखा है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। एक्सपीरियंस आपके पास कितना होना चाहिए, अगर आपके पास एक्सपीरियंस बिल्कुल भी नहीं है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास थ्री ईयर का एक्सपीरियंस है तो भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। लोकेशन जो है वो आपको जमशेदपुर के अंदर देखने को मिलेगी। यहाँ पे देखेंगे इन्होंने यहाँ पे एक मेल को मेंशन किया है, ठीक है। इस मेल के थ्रू आप यहाँ पे जो है इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये आप देख पाएंगे ये एक मेल आईडी है, इनके थ्रू यहाँ पे आप यहाँ कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर व्हाट्सएप के थ्रू भी इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं, पूरी जानकारी ले सकते हैं।
या फिर आपको क्या करना है, फॉर्म भरने के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का फॉर्म खुल के ओपन हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, application form for Tata Steel technical services limited, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा फॉर्म खुल के ओपन हो चुका है। अब इसमें क्या करना होगा, आपको अपना नेम देना होगा, जैसे कि आप देख ही पा रहे होंगे। यहाँ पे अपना जेंडर को सेलेक्ट करना है, चाहे मेल हो फीमेल हो। उसके बाद यहाँ पे आपका फादर का नेम देना होगा। उसके बाद यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ को मेंशन करना है। देन यहाँ पे आधार कार्ड नंबर, इसका ईमेल आईडी, ठीक है, कॉन्टैक्ट नंबर और परमानेंट आपका जो एड्रेस है उसको डालना है, जो भी आपका पिन कोड है उसे चूज करना है, ठीक है, उसको यहाँ पे फिल करना है। आपका जो स्टेट, आपका स्टेट कौन सा है, तो मैं यहाँ पे उत्तर प्रदेश से बिलोंग करता हूँ, तो मैं यहाँ पे जो है उत्तर प्रदेश में डाल दूंगा। क्वालिफिकेशन में अगर आपने आईटीआई इलेक्ट्रिकल से कर रखा है तो उसे सेलेक्ट करेंगे, फिटर से कर रखा है तो उसे सेलेक्ट करेंगे। अगर आपने आईटीआई अदर ट्रेड से कर रखा है तो अदर पे क्लिक करके आप वो भी भर सकते हो, या फिर आपने डिप्लोमा कर रखा होना चाहिए तो उसको भी सेलेक्ट कर सकते हो। आपने बी बी टेक कर रखा होना चाहिए तो अदर पे क्लिक करके भी यहाँ पे उसे सेलेक्ट भी कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे इफ़ अदर प्लीज़, ठीक है, स्पेसिफाई, अगर आपने यहाँ पे डालनी हो तो डाल सकते हैं, वरना यहाँ पे आप देखिए स्टार मार्क नहीं दे रखा है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे जो है एन ए भर के भी आप यहाँ पे जो है इसे सबमिट कर सकते हैं। नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट आपके पास है, ठीक है, तो आपको येस करना है, नहीं है तो आपको नो पे क्लिक करना है। और यहाँ पे देखेंगे ऑल इंडिया ट्रेड टेस्ट के लिए अगर आप यहाँ पे जो है जो आपने कर रखा होना चाहिए सर्टिफिकेट्स, ठीक है, उसके लिए आप आ, है तो आपके पास यस करेंगे, नहीं है तो आपके पास यहाँ पे नो करेंगे। हाईएस्ट क्वालिफिकेशन में कितनी परसेंटेज है उसको यहाँ पे मेंशन करना है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आपको यस करना है, नहीं है तो आप यहाँ पे देखेंगे एबव वन ईयर, या फिर आप यहाँ पे इस वाले ऑप्शन वाले पहले वाले टैब पर ही क्लिक कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे देखिएगा आपको नेक्स्ट का बटन, तो आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना, ठीक है। अब दूसरा जो मैंने आपको प्रोसेस बताई था ये ईमेल का, ठीक है, इस ईमेल आईडी को क्या करना है आपको यहाँ से जो है इसे कॉपी कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ से जैसे कॉपी करोगे, कॉपी करने के बाद आपको अपनी मेल आईडी में जाना होगा और वहाँ पे Cover Letter को जो है अटैच करना होगा। Cover Letter मिलेगा मेरे टेलीग्राम पर, टेलीग्राम पर जाकर के आप देखोगे तो आपको यहाँ पे Cover Letter देखने को ये मिल जाएगा। इसको यहाँ पे थोड़ा सा एडिट आपको करना होगा, ठीक है। एडिट करने के बाद जैसे कि अपना नाम, email ID, mobile number, address, कौन से ब्रांच में कितनी परसेंटेज है, ईयर ऑफ पासिंग क्या है, तो भाई इस तरह से जो है यहाँ पे डाल दीजिएगा। और डालने के बाद आप मेल के थ्रू भी यहाँ पे जो है फॉर्म को अपना भेज सकते हो। तो आई होप यहाँ पे सारी समझ में आ गई होगी डिटेल्स। अगर आपका कोई डाउट रह गया हो तो कमेंट करके जरूर से पूछ लेना, कमेंट में मैं आपको रिप्लाई दे देता हूँ, सभी के सभी कमेंट के रिप्लाई देता हूँ। कमेंट में अपनी योग्यता को डालना बिल्कुल भी मत भूलना, ठीक है, जिससे कि हमें पता चलता रहता है कि आपकी क्या क्वालिफिकेशन है। तो हम नेक्स्ट वैकेंसी का अपडेट आपको उसी से रिलेवेंट लेकर के आएंगे जो कि आपकी क्वालिफिकेशन होंगी। और कमेंट में हमें ये भी बता देना कि आप कौन सी जॉब को सर्च कर रहे हैं, तो हम हो सके तो आपको उसी भी हम अपडेट करा दें। मिलेंगे जल्दी नई वीडियो में नई वैकेंसी के साथ। Thanks for watching. और हमारी वीडियो को पसंद आई हो तो like, share, subscribe and comment करके जरूर से बता देना।